नमस्कार, स्वागत है आपका JJN News में। मैं हूं आपके साथ संगीता। दिन भर की तमाम खबरों के बाद अब वक्त हो चुका है हल्द्वानी की कुछ खबरों का, तो चलिए बढ़ते हैं पहली खबर की ओर। भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष, पूर्व कैबिनेट मंत्री और कालाढूंगी विधायक बंसीधर भगत का रामलीला से विशेष लगाव है। शहर के ऊंचा पुल की रामलीला हो और उसमें राजा दशरथ का पार्ट कोई और खेले, ये संभव नहीं। ये पार्ट केवल विधायक के नाम दर्ज है। विधायक बताते हैं कि उन्होंने चौबीस साल की उम्र में कुसुमखेड़ा की रामलीला में अंगद और परशुराम के किरदार निभाकर अभिनय की शुरुआत की थी। उन्नीस सौ छिहत्तर में ऊंचा पुल की रामलीला में मंचन करना शुरू किया, जहां उन्होंने दशरथ का किरदार निभाया, जो निरंतर चलते आ रहा है। उन्होंने हनुमान, रावण, राम, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न के अलावा महिला पात्र के पार्ट कभी नहीं खेले, उनके अलावा सभी पार्ट खेले हैं। विधायक बंसीधर भगत बताते हैं कि वो पिछले पचपन साल से रामलीला के पात्रों का किरदार निभा रहे हैं। वहीं उन्नीस सौ बहत्तर में कुसुमखेड़ा में अंगद और परशुराम किरदार से अभिनय की शुरुआत की थी और ये सिलसिला कभी थमा नहीं। करीब बीस बीघा जमीन अधिवक्ता उमेश नैनवाल की जान के दुश्मन बन गई है। हत्यारोपी चचेरे भाई ने कमलवा गांजा स्थित रामलीला मैदान में ही अधिवक्ता को गोली मार दी। बता दें, अपना आधिपत्य स्थापित करने के लिए भाई को मौत के घाट उतारने वाला आरोपी भाई फिलहाल पुलिस की पकड़ से दूर है। और आपको बता दें, हत्या से करीब छह महीने पहले ही अधिवक्ता उमेश नैनवाल ने मुखानी पुलिस को जान का खतरा जताते हुए शिकायत दी थी, लेकिन पुलिस की बेपरवाही ऐसी रही कि कार्रवाई तो दूर, आरोपी की पाबंद करने के बाद भी नहीं सोचा। वहीं मृतक के भाई प्रदीप नैनवाल ने बताया कि दोनों भाइयों के बीच करीब बीस बीघा जमीन को लेकर विवाद चल रहा है। जिस भूखंड के लिए दोनों भाई एक दूसरे के दुश्मनी पाले हुए थे, उसका असल मालिक पहले ही मर चुका है। बता दें, अधिवक्ता उमेश नैनवाल का बेटा आदित्य सोमवार को रामलीला में परशुराम का पात्र निभा रहा था। बेटे के अभिनय को देखने गए अधिवक्ता उमेश नैनवाल को मौका देखकर उनके चचेरे भाई ने मौत के घाट उतार दिया। हल्द्वानी में तराई केंद्रीय वन प्रभाग में वन तस्करों के हौसले बुलंद हैं। ऐसे में वन तस्करों ने वन विभाग को चुनौती देते हुए भारी मात्रा में खैर के पेड़ों को काटकर तस्करी कर रहे थे, लेकिन वन विभाग ने तस्करों के मंसूबों पर पानी फेर दिया। बताया जा रहा है कि तराई केंद्रीय वन प्रभाग के टांडा रेंज अंतर्गत देर रात वन तस्कर खैर के पेड़ काटकर लकड़ी ले जा रहे थे। बता दें, इस दौरान वन विभाग की गश्ती टीम ने जंगल से पिकअप वाहन से लकड़ी ले जाते हुए रोकने की कोशिश की तो वन तस्करों ने पिकअप गाड़ी से वन विभाग की गश्ती गाड़ी को जोरदार टक्कर मार दी, जिसमें तीन वनकर्मी घायल हुए हैं। जिस दौरान वन विभाग की टीम ने मौके पर दो तस्करों को धर दबोचा, जबकि चार तस्कर मौके से भागने में कामयाब रहे। हल्द्वानी में बढ़ रही आपराधिक वारदातों के बाद प्रशासन एक्शन में आ गया है। आपको बता दें कि प्रशासन द्वारा ऑटो चालकों के सत्यापन शुरू कर दिए गए हैं। पिछले दिनों ऑटो में महिलाओं के साथ हुए छेड़छाड़ और अन्य आपराधिक वारदातों के बाद लोगों द्वारा लगातार ऑटो चालकों के सत्यापन की मांग उठाई गई थी, जिसके बाद प्रशासन द्वारा ऑटो चालकों के सत्यापन की कार्रवाई शुरू की गई है। जानकारी के मुताबिक ऑटो चालकों को वर्दी पहनने और उनके I card के साथ ही उनके ऑटो की फिटनेस सहित अन्य दस्तावेजों की जांच के बाद उन्हें परमिशन दी जा रही है। साथ ही सत्यापन प्रक्रिया का निरीक्षण करने पहुंचे आर टी ओ परिवहन Gurudev Singh, city magistrate A P Vajpayee ने इस प्रक्रिया को तेजी के साथ करने के निर्देश दिए हैं। हल्द्वानी में गौला बैराज से पेयजल की सप्लाई बंद होने पर सुबह से जल संस्थान के फिल्टर प्लांट बंद हो गए हैं। बता दें, बारिश के दौरान बैराज के फिल्टर प्लांट तक पानी पहुंचने वाली नहर क्षतिग्रस्त हो गई है, जिसे ठीक करने के लिए मंगलवार सुबह आठ बजे से सिंचाई विभाग ने पानी की आपूर्ति बंद कर दी। जहां पानी नहीं मिलने से इसके साथ ही जल संस्थान के प्लांट बंद हो गए हैं, तो वहीं विभागीय अधिकारियों के अनुसार शाम तक नहर सुधारीकरण का काम जारी रहने से पेयजल की आपूर्ति ठप रही। हल्द्वानी की इस खास खबर में बस इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए आप बने रहे JJN News के साथ। धन्यवाद।